दोस्तों, जब भी हम विशाल पर्वतों और खड़ी चढ़ाइयों की बात करते हैं तो हमारे मन में हिमालय पर्वत की ऊंची ऊंची चोटियों का ही ख्याल आता है। लेकिन दुनिया भर में कई और खतरनाक रास्ते भी मौजूद हैं, जिनके बारे में शायद ही आपने कभी सुना होगा। तो फिर तैयार हो जाइए दुनिया भर के सबसे कठिन मार्गों की सैर करने के लिए। कैमिनीटो डेल रे। दोस्तों, इसे द किंग्स लिटिल पाथ भी नाम दिया गया है, जो कि स्पेन के मलंगा प्रांत में स्थित है। इस मार्ग का निर्माण 20वीं सदी की शुरुआत में किया गया था। मार्ग के निर्माण के पीछे का उद्देश्य मार्ग के आखिरी में दो झरनों पर लगे हुए बिजली निर्माण यंत्रों की ओर श्रमिकों को आने जाने की सुविधा देना था। हालाँकि 21वीं सदी की शुरुआत तक ये मार्ग बड़ी ही जर्जर हालत में हो गया, जिसके कारण इसे बंद कर दिया गया। लेकिन मुश्किल हालातों की सैर करने के शौकीन सैलानियों को कैमिनीटो डेल रे का ये रास्ता बहुत सूट करा और वो लगातार यहाँ चढ़ाई करने लगे। साल 2000 के आसपास यहाँ कई इंसानों की नीचे गिरकर मौत हुई, इसलिए इसे दुनिया का सबसे खतरनाक पैदल मार्ग घोषित कर दिया गया और सरकार द्वारा इस रास्ते पर किसी भी इंसान का जाना प्रतिबंधित कर दिया गया। लेकिन इसके बावजूद भी सैलानी यहाँ आते रहे, इसलिए साल 2015 में मरम्मत के बाद इस मार्ग को फिर से खोल दिया गया। जहाँ तक कैमिनीटो डेल रे की बात है तो यह बहुत ही संकीर्ण रास्ता है, जिसमें कई स्थानों पर साइड से पकड़कर चलने वाली रेलिंग भी नहीं है। वहीं पुराना होने के कारण ये कहीं से भी टूटकर गिर जाता है। Kokoda track Papua New Guinea. दोस्तों, पैपुआ न्यू गिनिया ऑस्ट्रेलिया के नजदीक प्रशांत महासागर क्षेत्र में स्वतंत्र और एक बेहद ही गरीब राष्ट्र है, लेकिन ये देश प्राकृतिक विविधताओं का गढ़ है। यहाँ पर हर कदम पर आपको केवल हरियाली ही हरियाली मिलेगी। इस देश के जंगलों में करीब 26 किलोमीटर लंबी एक पर्वतीय चढ़ाई है, जिसे कोकोडा ट्रैक के नाम से जाना जाता है। इस ट्रैक को पूरा करने में दो सप्ताह का समय लगता है, जिसके लिए दुनिया भर से सैलानी यहाँ पहुँचते हैं। हालाँकि ये ट्रैक उतना मुश्किल नहीं है, लेकिन 26 किलोमीटर की लंबाई और यहाँ का खराब मौसम इसे और ज्यादा खतरनाक बना देते हैं। पैपुआ न्यू गिनिया समुद्र से घिरा हुआ है, जिस वजह से यहाँ भारी बारिश होती है। इस बारिश के कारण सैलानी कोकोडा ट्रैक के रास्ते में कई बार बुरी तरह से फंस जाते हैं और अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। सबसे खराब बात यह है कि अगर आप इस ट्रैक पर फंस गए तो आपके लिए कोई मदद नहीं आने वाली, क्योंकि कोकोडा ट्रैक का रास्ता लंबी झाड़ियों वाले जंगलों के बीचों बीच में है। साल 2009 के दौरान जब कुछ ऑस्ट्रेलियन सैलानी यहाँ यात्रा कर रहे थे तो उसी दौरान यहाँ इतनी भयंकर बारिश और तूफान आया कि वो सैलानी महीनों तक इसी जंगल में फंस गए और उनमें से तेरह लोग मारे गए। huayna Picchu. दोस्तों, huayna Picchu को माचू पीचू भी कहा जाता है। ये पेरू में स्थित एक शानदार ऊंचा पर्वत है। अगर आप इस पर्वत पर खड़े होकर नीचे खाड़ी की तस्वीर लोगे तो उस तस्वीर को देखने वाले सभी लोग तस्वीर देखकर हैरान रह जाएंगे, लेकिन उस तस्वीर को देखने से कोई भी ये समझ नहीं पाएगा कि आखिर इस पहाड़ी पर चढ़ने के लिए आपके द्वारा कितना जोखिम उठाया गया होगा।
दरअसल इस पर्वत पर चढ़ाई करने के लिए आपको 2000 से ज्यादा सीढ़ियों से गुजरना होगा, जिन पर बारिश की वजह से अक्सर आपको काई जमी मिलती है, जिससे फिसलने का डर लगातार बना रहता है। और इन सीढ़ियों की चढ़ाई इतनी ज्यादा खड़ी है कि स्थानीय लोगों द्वारा इन सीढ़ियों को मौत की सीढ़ी भी कहा जाता है। हैरानी की बात तो ये है कि कई जगहों पर ये सीढ़ियां खत्म हो जाती है और चढ़ाई करने वालों को इस तरह से पर्वत पर उभरे हुए पत्थरों से होकर गुजरना पड़ता है, जहां से अगर कोई नीचे गिर गया तो उसके बचने की संभावना तो छोड़िए, बल्कि अगर उसकी डेड बॉडी मिल जाए तो वो भी बहुत बड़ी बात होगी। हालांकि इतना जोखिम उठाने के बाद चोटी पर जब कोई पहुंचता है तो उस व्यक्ति के सामने प्रकृति का एक बेहतरीन नजारा होता है, लेकिन इस नजारे के लिए इतना जोखिम लेना मूर्खता से कम नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी इस पर्वत पर प्रतिवर्ष हजारों लोग चढ़ाई करते हैं, जिनमें से कुछ मौत को भी गले लगा लेते हैं। Angels Landing. दोस्तों, Angels Landing नाम सुनकर आपको लग रहा होगा कि ये कोई परियों का देश है, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि एक बंजर वीरान एरिया है। अमेरिका के ऊटा के जियोन नेशनल पार्क में 1488 फीट लंबी कठोर चट्टान है। अत्यधिक कठोरता के कारण इस चट्टान पर कोई भी वनस्पति नहीं उगती, जिस वजह से Angels Landing का अधिकांश हिस्सा सूखा है। Angels Landing की ओर आने और जाने की पैदल यात्रा लगभग साढ़े आठ किलोमीटर की है, जिसे पूरा करने में औसतन यात्री को लगभग तीन से चार घंटे लग जाते हैं। खड़ी और फिसलन भरी धारियां Angels Landing को एक कठिन रास्ता बना देती है। यहाँ चढ़ने के लिए एक मोटी चेन बांधी गई है, जिस पर से अगर किसी का हाथ फिसलता है तो उसकी मौत पक्की है। Angels Landing का तापमान भी बहुत कठोर है। सर्दियों में यहाँ बर्फ होती है तो गर्मियों में सूर्य की भयंकर तीव्रता के कारण यहाँ चट्टानें तपने लगती है, जिस वजह से यहाँ कभी भी रुककर आराम करना बिल्कुल भी संभव नहीं है। Drakensberg Traverse. दोस्तों, ये एक पर्वत है जो साउथ अफ्रीका में मौजूद है। ये साउथ अफ्रीका की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है जो समुद्र तल से 11,423 फीट की ऊंचाई पर है। इस पर्वत की चढ़ाई इतनी कठिन है कि यहाँ चढ़ा ही नहीं जा सकता है, इसलिए अफ्रीकन गवर्नमेंट ने यहाँ कुछ लोहे की सीढ़ियों को बांध दिया है, जिनकी मदद से पर्वतारोही चढ़ते हुए भी देखे जा सकते हैं। माना जाता है कि किसी जमाने में स्थानीय किसान इन पर्वतों पर अपनी बकरियां चराते थे। अब बकरियों में तो पहाड़ों पर चढ़ने की अद्भुत क्षमता होती है, इसलिए उन बकरियों का पीछा करने के लिए किसानों ने लकड़ियों की सीढ़ी पर्वतों से लटका दी थी। बाद में जब इन पर्वतों के सौंदर्य को निहारने के लिए यहाँ टूरिस्ट आने लगे तो सरकार ने लकड़ियों की बजाय लोहे की सीढ़ियां लगवा दी। खैर जो भी हो, इन लोहे की सीढ़ियों पर चढ़कर इस पर्वत के शिखर पर पहुंच पाना कोई आसान कार्य नहीं है, इसलिए इन पर्वतों की चढ़ाई को केवल स्किल्ड माउंटेन क्लाइंबर ही पूरा कर पाते हैं।
साथ ही यहाँ जमी बर्फ के नीचे की सतह बेहद अधिक पथरीली है। यहाँ पगडंडियों पर भी छोटे पत्थरों की भरमार दिखाई दे जाती है। इन पत्थरों पर संतुलन खराब होकर गिरने का डर लगातार बना रहता है। ऊपर से पूरे रास्ते में मिलने वाला घना कोहरा मार्ग भटकाता रहता है। अधिक ठंडा मौसम होने के कारण यहाँ चढ़ाई करने वाले पर्वतारोहियों की संख्या काफी कम रहती है, जिस वजह से यहाँ मिलने वाला अकेलापन और भी ज्यादा भयानक हो जाता है। पिछले एक दशक के दौरान ही कैंप मुइर के रास्ते को फतह करने की इच्छा रखने वाले नब्बे पर्वतारोहियों की मौत यहाँ के ठंडे मौसम के कारण हो चुकी है। माउंट होशान। दोस्तों, चीन के दिल दहला देने वाले इस मार्ग को जो कोई भी पहली बार देखता है वो इसे देखता ही रह जाता है और जो इस पर एक बार चले जाता है वो इस पर दोबारा जाने का नाम नहीं लेता है, जिसकी वजह से इसे मौत का रास्ता भी कहा जाता है। सच में दोस्तों, इस रास्ते पर एक छोटी सी गलती भी आपको सीधे मौत के मुंह में ले जा सकती है। बता दें, इस पहाड़ पर लोगों द्वारा लकड़ी और लोहे की छोटी छोटी प्लेट से पगडंडियों जैसा रास्ता बनाया गया है और इस पर चलने की हिम्मत वही कर सकता है जिसका दिल बहुत मजबूत हो। सात हजार सत्तासी फीट ऊंचे इस पर्वत के शिखर पर कभी सन्यासी और साधु अपना ध्यान लगाते थे, जिस वजह से पहले के समय में यहाँ पर कई मंदिर भी बनाए गए थे। लेकिन धीरे धीरे ये स्थान एक टूरिस्ट प्लेस में बदलने लगा और यहाँ की दिल दहला देने वाली चढ़ाई पूरी दुनिया की नजरों में आई। बड़ी अनोखी बात यह है कि बेहद ही पतला और कमजोर दिखाई देने वाला ये रास्ता अचानक से गायब भी हो जाता है। मतलब कि माउंट होशान पर चलते वक्त एक समय वो भी आता है जब आपको रास्ता ही नहीं मिलता और फिर आपको चट्टानों में पैर फंसाकर ही आगे बढ़ना पड़ता है। लेकिन इतनी खतरनाक चढ़ाई होने के बावजूद भी माउंट होशान पर जाने वाले सैलानियों की तादाद प्रतिवर्ष बढ़ती ही जा रही है। लगता है मानो यहाँ जाने वाले इंसान मौत से डरते ही नहीं हैं। वैसे अगर आपको कभी मौका मिले ऐसे स्थान पर जाने का तो क्या आप जाना चाहेंगे? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लें। धन्यवाद।